हेलो स्टूडेंट्स, चलिए अब इन्वेस्टमेंट डिसीजन में हम पार्ट टू स्टार्ट करते हैं। पार्ट वन में हमने कैश फ्लो के बारे में समझा, इसके बाद एआरआर हमने टेक्निक समझी थी। डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स हमें इस चैप्टर में पढ़नी है। उसमें से सबसे पहली टेक्निक हमने पढ़ी थी ARR, right. ARR technique हम कंप्लीट कर चुके थे, उस पर हमने क्वेश्चन भी देखा था। इसके अलग अलग फॉर्मूले, बेसिकली तीन फॉर्मूले रहते हैं, वो भी हमने पढ़े थे। इसके बाद हम नेट प्रेजेंट वैल्यू मेथड पे चले गए थे। नेट प्रेजेंट वैल्यू मेथड के लिए मैंने अच्छा सा एक पार्ले जी का एग्जांपल दिया था, उस पर हमने एक क्वेश्चन भी करा था आईसीएम मॉड्यूल का इलस्ट्रेशन नंबर थ्री, ठीक है। और उसमें मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट नोट भी लिखवा दी थी कि, कि आपका जो नेट कैश फ्लो आपके पास में किस तरीके से निकलता है। तो सर नेट कैश फ्लो निकलता है कि प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आपके पास में इनफ्लो माइनस आप जो है आउटफ्लो कर दीजिए, नेट कैश फ्लो मिल सकता है। हो सकता है प्लस में आए, हो सकता है माइनस में आए, ठीक है। तो दोनों हो सकते हैं, माइनस में भी आ सकता है। माइनस में कब आएगा? जब आपके पास में एक्सपेंस इनकम से ज़्यादा हो तो माइनस में आ सकता है कैश फ्लो स्टेटमेंट, राइट। तो ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी थी, इस पे क्वेश्चन भी हमने किया था। और मैंने कहा था कि इसको मोर अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड करने के लिए मैं एक और एग्जांपल लूँगा जो मैं यहाँ पे लेने जा रहा हूँ। बेसिकली मैंने आपके जो मॉड्यूल है उसमें मैंने देखा कि जो मुझे समझाना है उस पर आपका एक क्वेश्चन दे रखा है, तो डायरेक्ट उस क्वेश्चन से ही मैं आपको वो सारी बातें क्लियर कर दूंगा, राइट। तो मुझे जो बातें कहनी है उससे रिलेटेड आपके मॉड्यूल में एक बढ़िया सा क्वेश्चन दे रखा है, जिसे मैं एक्सप्लेन करते करते अपनी बातें भी आपको समझाऊंगा, ठीक है। देखिए इलस्ट्रेशन नंबर फोर, ये बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है आपके पास में, जो बेसिक बेसिक आपकी चीज़ें जो आपको डाउट होते हैं जो नॉर्मली, ठीक है, वो सारे डाउट्स इससे सॉल्व हो जाएंगे। कहता है आपके पास में इलस्ट्रेशन नंबर फोर कि कोई एबीसी लिमिटेड करके कंपनी है, ठीक है, स्मॉल कंपनी है, ओके, स्मॉल कंपनी, ठीक है, ये सारी चीज़ें तो लो का पार्ट है। हमारे पास में यहाँ पे स्मॉल कंपनी है कि सब्सिडरी है, ऐसा कुछ यहाँ पे देखने की ज़रूरत नहीं होती। ये नॉर्मली हमें जो इन्फॉर्मेशन बढ़ाने के लिए, ताकि क्वेश्चन बड़ा दिखे, इसलिए ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें देता है ताकि हम जो है घबरा जाए, राइट। तो यहाँ पे आपको कहता है कि एबीसी लिमिटेड करके कोई स्मॉल कंपनी है, करंटली यहाँ पे एनालाइज कर रही है उनके कैपिटल एक्सपेंडिचर को, और वो कैपिटल एक्सपेंडिचर को एनालाइज करते करते एनालाइजिंग करना पड़ेगा, ठीक है, कैपिटल कितनी ज़रूरत है, किस तरीके से इन्वेस्टमेंट करना है। उसके लिए कहता है कि कंपनी यूज़ करती है कौन सी टेक्निक यूज़ करती है, नेट प्रेजेंट वैल्यू टेक्निक। देखिए डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स है, आप कंपनी कोई भी टेक्निक अपना सकती है। एआरआर टेक्निक है, present value, net present value technique, right. दूसरी ये हमने पढ़ी, इसके बाद और भी काफ़ी सारी टेक्निक्स पढ़नी है, आईआरआर है, एमआईआरआर है, ठीक है, ऐसी काफ़ी सारी टेक्निक्स है। तो कंपनी कोई भी टेक्निक्स अपना सकती है, ऐसा कोई रूल नहीं है कि हमें जो है यही अपनाना पड़ेगा, ऐसा कुछ, राइट। तो कोई भी टेक्निक्स आप जो है यहाँ पे अपना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन ने कहा है कि कंपनी ने नेट प्रेजेंट वैल्यू टेक्निक को अपना लिया है। अब कहता है कि इनके पास जो कैपिटल बजट है वो टोटल पाँच लाख रुपए का है, ठीक है। विच कम विच जो कंपनी एबीसी लिमिटेड है, कहता है believes its maximum capital it can be raise. तो सीधी सी बात है, ये तो जनरली हर एक चीज़ में होता है, मतलब कि हर एक पर्सन का यहाँ पे एक तरीके से हमारा गोल होता है कि हमारे पास कोई इन्वेस्टमेंट करने लायक अमाउंट है तो वो मैक्सिमम हमें जो है फ़ायदा पहुँचा ऐसे तरीके से हम इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे भी वो सीधी सी बात कह रहा है कि कंपनी भी यही चाहती है कि ये जो पाँच लाख रुपए का इनके पास जो कैपिटल बजट वगैरह है तो वो मैक्सिमम वे में यूज़ हो, इस तरीके से कंपनी चाहती है कि उनका कुछ किया जाए, राइट। तो यहाँ पे ये कंपनी चाहती है, तो ये ऑब्वियसली हम सभी चाहते हैं कि हमारा जो इन्वेस्टमेंट है वो बेहतर तरीके से इन्वेस्ट हो, बेहतर तरीके से रिटर्न प्रोवाइड हो, इस तरीके का हमें यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो सीधी सी बात है, राइट। लेकिन क्वेश्चन को बड़ा करने के लिए कुछ तो लिखना पड़ेगा, तो ऐसी चीज़ें लिखते रहते हैं। इसके बाद कहता है इनिशियल जो इन्वेस्टमेंट है and projected net cash flow है फॉर ईच प्रोजेक्ट, वो आपको यहाँ पे नीचे गिवन है, ठीक है। और cost of capital, cost of capital नाम दे सकते हैं, जैसे कि मैंने प्रीवियस लेक्चर में ही आपको बताया था, कॉस्ट ऑफ कैपिटल नाम दे सकते हैं, पीवी फैक्टर के नाम से दे सकते हैं, रेट ऑफ रिटर्न दे सकते हैं, सही। तो ये सारी चीज़ें जो है क्या है सर, पीवी फैक्टर निकालने के लिए परसेंटेज है, ठीक है। मतलब कि कोई भी अमाउंट को प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करना है तो प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करने के लिए आपके पास जो परसेंटेज होना चाहिए वो ये परसेंटेज है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल नाम से आपको गिवन है बारह परसेंट के हिसाब से प्रेजेंट वैल्यू में आप उसे कन्वर्ट करा सकते हैं कोई भी अमाउंट को, ठीक है। अब नीचे जो जो इन्फॉर्मेशन गिवन है यहाँ पे कहता था कि जो कि यहाँ पे कंपनी के पास डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स है, ठीक है। प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पे, प्रोजेक्ट ए है, प्रोजेक्ट बी है, प्रोजेक्ट सी है और डी है, ठीक है। कहता है कि आप एक काम करिए, जो डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट आपको गिवन है इन सब का एनपीवी निकाल के हमें दे दीजिए, ठीक है। आपको इसका एनपीवी कैलकुलेट करके निकाल के दे देना है बस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जनरल डाउट जो आपका रहता है कि सर प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करना ही क्यों है, डायरेक्ट ऐसा ही नहीं देख सकते। मतलब कि अगर हम यहाँ पे देखें तो सर यहाँ पे देखिए प्रोजेक्ट ए में, प्रोजेक्ट ए में देखिए सर, सबसे पहला जो जनरल डाउट होता है, सबसे पहले वही एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि जनरल जो डाउट होता है आपके पास में, प्रोजेक्ट ए की बात करें, प्रोजेक्ट ए यहाँ पे, ठीक है, तो कहता है कि प्रोजेक्ट ए में अगर इन्वेस्टमेंट करना है तो कहता है कि अगर दो लाख इन्वेस्टमेंट करें, इनकी पॉलिसी है, प्रोजेक्ट ए वालों की पॉलिसी है, जैसे कि हमारे पास में डिफरेंट डिफरेंट इंश्योरेंस वगैरह एजेंट वगैरह होता है, ठीक है, हमारे पास में इन्वेस्टमेंट के लिए कोई डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसीज़ होती है। ऐसे ही यहाँ पे देखिए आप इस सभी को पॉलिसी मान के चलिए कि पॉलिसी ए है, पॉलिसी बी है, डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसी है। तो डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसी में यहाँ पे कहता है कि हमारी यहाँ पे पॉलिसी क्या कहते हैं, प्रोजेक्ट ए की पॉलिसी ये कहती है कि अगर आज आप दो लाख रुपए इसमें इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है, तो आपको इस पे इनकम मिलेगी। कैसे इनकम मिलेगी, कहता है ईयर वन में पचास हज़ार रुपये मिलेंगे, इसी तरीके से ईयर टू में भी आपको पचास हज़ार रुपये मिलेंगे, ईयर थ्री में पचास हज़ार मिलेंगे, ईयर फोर में भी पचास हज़ार और ईयर फाइव में भी पचास हज़ार रुपये मिलेंगे। इस तरीके से पाँच साल तक पचास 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 हज़ार रुपये मिलेंगे। अब मैं अगर इसका सीधा सा टोटल कर दूँ, इन सभी का यहाँ पे टोटल कर दूँ तो कितना आ रहा है sir? Fifty thousand into five five करेंगे, पाँच साल तक मिलता रहेगा। तो यहाँ पे आपका जो है, यहाँ पे टोटल जो आ रहा है वो है टू लैख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। टू लैख फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे आपका टोटल आ रहा है, ओके। अब पॉइंट समझना, एज अ नॉर्मल पर्सन, अगर हमें एफएम का नॉलेज ना हो, एज अ नॉर्मल पर्सन हम तो यहाँ पे देखिए एजेंट वगैरह ऐसा ही करते हैं, एजेंट वगैरह यही समझाते कि सर देखिए दो लाख रुपए डालेंगे यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे, दो लाख पचास हज़ार रुपये कुल मिला के मिलेंगे, तो हम तो कहेंगे कि बहुत बढ़िया है, ठीक है। दो लाख अगर इन्वेस्ट करने से दो लाख पचास हज़ार मिल रहे हैं तो यहाँ पे तो बहुत बढ़िया है, तो इन्वेस्ट तो करना ही चाहिए, नॉर्मल पर्सन ये सोचेगा। लेकिन ऐसा है नहीं। अगर एफएम आप जो है एज अ, आप जो है एक एफएम पढ़ के आप फाइनलिस्ट है, ठीक है, तो एफएम पढ़ के आपको ये समझ में आना चाहिए कि ये सही कंपैरिजन है ही नहीं। दो लाख के सामने दो लाख पचास हज़ार की कंपैरिजन कर रहे हो और आप ये कहेंगे कि पचास हज़ार ज़्यादा मिल रहा है, तो ये सही कंपैरिजन तो है ही नहीं। सर ये सही कंपैरिजन क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें तो दो लाख तो आज इन्वेस्ट करने, लेकिन ये जो फ्यूचर में मिलने वाला है अमाउंट, अब मैंने अब यहाँ पे लास्ट लेक्चर में ही कहा था कि सर आज का पार्ले जी अगर आपको दस साल पहले लेना था, ठीक है, पार्ले जी अगर आप जो है यहाँ पे दस साल पहले लेते, ठीक है, पार्ले जी अगर दस साल पहले लेते तो पाँच रुपये का कितना मिल रहा था सर? पाँच रुपये का इतना बड़ा पैकेट मिल रहा था, राइट। आज दस साल बाद, ठीक है, after ten year, after ten year, after ten years आपके पास में वही पार्ले जी अगर मैं लेने गया, ठीक है, तो रुपीज़ फाइव का आधा हो गया पैकेट। मतलब कि यही अगर क्वांटिटी चाहिए तो मुझे कितना खर्च करना पड़ेगा, रुपीज़ टेन खर्च करना पड़ेगा, तब जाके इतनी बड़ी क्वांटिटी जो मैं पहले पाँच रुपये में परचेस करता था दस साल पहले, आज मुझे यहाँ पे दस रुपये पे करने पड़ेंगे। कहीं ना कहीं वैल्यू कम हो गई। आप देखिए यहाँ पे पाँच रुपये की यहाँ पे जो चीज़ मिलती थी वो आज दस रुपये पे करनी पड़ेगी। कहीं ना कहीं पैसों की वैल्यू कम हो गई। आप देखिए, क्योंकि यहाँ पे चीज़ें जो है वो महंगाई बढ़ती रहती, इन्फ्लेशन वगैरह है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो फ्यूचर का ढाई लाख है, ठीक है, वो आज का कम वैल्यू होगा। मतलब कि आज उसे कन्वर्ट करके हमें देखना पड़ेगा कि असल में आज का वो दो लाख से कितना ज़्यादा है, ठीक है। जैसे कि अगर मैं कहूँ कि आज आप पाँच रुपये देते और फ्यूचर दस साल बाद दस रुपये देते, वो दोनों एक ही चीज़ है, ठीक है, वो दोनों एक ही चीज़ है। तो यहाँ पे दस रुपये को हमें सबसे पहले कन्वर्ट करना चाहिए आज की वैल्यू में, जो कि है पाँच रुपये।
ठीक है। तो यहाँ पे वही मैं चीज़ कहना चाहता हूँ। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है पता है? वो क्वेश्चन यहाँ पे ये कह रहा है कि एक काम करिए, आपके पास में दो लाख रुपए आज इन्वेस्ट करिए, दो लाख पचास हज़ार टोटल मिला के पहले साल दूसरे साल इस तरीके से आपको ले जाइए। तो कहीं ना कहीं नॉर्मल पर्सन को तो यही लगेगा कि यह तो बेहतर स्कीम है, पचास हज़ार एक्स्ट्रा मिल रहा है, लेकिन भाई इसकी प्रेजेंट वैल्यू कन्वर्ट करके देखो कि क्या टू लाख से ज़्यादा मिल रहा है तो इन्वेस्ट करना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं, अब अब यहाँ पे देखते हैं, हेडिंग दीजिए ज़रा, इलस्ट्रेशन नंबर, इलस्ट्रेशन नंबर फोर, यहाँ पे हेडिंग देंगे आप इलस्ट्रेशन नंबर फोर। अब यहाँ पे आपके कॉन्सेप्ट कवर हो जाएंगे, अब आपको समझ आ जाएगा कि क्या चीज़ है एग्जैक्टली। इलस्ट्रेशन नंबर फोर देखिए, यहाँ पे जो मैं कॉन्सेप्ट पढ़ाना चाहता था वो कॉन्सेप्ट आपका यहाँ पे कवर हो जाएगा। जो पहला प्रोजेक्ट है वही आपका सारे का सारा कॉन्सेप्ट कवर करवा देगा। देखिए इलस्ट्रेशन नंबर फोर, सबसे पहले हम प्रोजेक्ट ए की बात करेंगे, बाकी के प्रोजेक्ट आपके पास में होमवर्क में रहेंगे, ठीक है। चलिए प्रोजेक्ट आपके सबसे पहले ए की बात करें, ठीक है, बाकी सारे प्रोजेक्ट आप होमवर्क में करेंगे। <clears throat> प्रोजेक्ट ए, ठीक है, तो calculation of present value, net present value आप यहाँ पे कहेंगे, ठीक है, हेडिंग देंगे कंप्यूटेशन या फिर कैलकुलेशन, कंप्यूटेशन लिखते हैं, computation of net present value, ठीक है, नेट प्रेजेंट वैल्यू एनपीवी, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं प्रोजेक्ट ए को समझा दूँ, उसके बाद यहाँ पे सारी चीज़ें आपको समझ आ जाएगी, क्योंकि इलस्ट्रेशन नंबर थ्री वैसे भी कर चुके हैं। कैलकुलेशन आपको आती है, मुझे सिर्फ और सिर्फ अंडरस्टैंडिंग इस क्वेश्चन में मुझे अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड करनी है, क्योंकि कैलकुलेशन तो आपको आती है, मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया। क्या करना है सर, कैश फ्लो क्वेश्चन में ही गिवन होगा, आउटफ्लो और इनफ्लो वही लेना है, इंटू पीवी फैक्टर करना है, उसका टोटल ले लीजिए, एनपीवी निकल गया। सबसे आसान टेक्निक है, इसमें कोई कॉम्प्लिकेटेड है ही नहीं। मुझे लगता ही नहीं कि कोई एक स्टूडेंट भी ऐसा होगा जो एनपीवी मेथड इसे समझ में ना आई हो, राइट। एनपीवी मेथड समझ नहीं आई ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं होगा, लेकिन मुझे बस थोड़ी बहुत अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड करनी है, थोड़ी बहुत टेक्निक प्रोवाइड करनी है, इसके लिए मैं यहाँ पे क्वेश्चन करवा रहा हूँ, ठीक है। तो एक दो प्रोजेक्ट मैं करवाऊँगा, बाकी के एक दो प्रोजेक्ट आप खुद कर लीजिए होमवर्क में, राइट। और कोई डाउट है तो फिर तो मैं ही हूँ, ठीक है, आप मुझे मैसेज करिए, आपको तुरंत एक वीडियो मिल जाएगा जिस पे आपको अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड कर दी जाएगी। चलिए, तो प्रोजेक्ट ए की सबसे पहले कैलकुलेशन करते हैं। प्रोजेक्ट ए, प्रोजेक्ट ए, ठीक है। तो सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे कैश फ्लो, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको इलस्ट्रेशन थ्री में वही कॉलम लिखवाई थी, ईयर भी लिख लीजिए, year cash flow into PV factor और एनपीवी आपके पास में निकल के आएगा। ये सेम फॉर्मेट तो सेम ही रहेगा ऑलवेज, ठीक है। तो ईयर का एक कॉलम बनाइए, कैश फ्लो का एक कॉलम बनाइए, कैश फ्लो, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे इंटू क्या करेंगे, पीवी फैक्टर। पीवी फैक्टर के लिए रेट ऑलवेज क्वेश्चन में देता है, जैसे कि मैंने कहा था, पीवी फैक्टर, और आपके पास में आ जाएगा क्या, एनपीवी, ठीक है, आपके पास में एनपीवी निकल के आ जाएगा। बस इतनी सी चीज़ है यहाँ पे, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे ईयर से बात करें तो सर ज़ीरो से स्टार्ट करिएगा, क्योंकि ईयर ज़ीरो पे हमें कुछ खर्चा होता है इसलिए ज़ीरो ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। और फिर वन से क्या होता है, ये नॉर्मली इनकम आपका स्टार्ट हो जाता है कि ईयर वन के एंड में आपको इतना मिलेगा, टू के एंड में इतना। तो यहाँ पे टोटल देखें तो पाँच साल की बात कर रहा है, तो पाँच साल लिख देते हैं, फोर एंड आपके पास में फाइव, ठीक है, ओके। इसके बाद पीवी फैक्टर की बात करते हैं और ये आपके पास में एनपीवी, ठीक है। तो कॉलम बना लीजिए। चलिए ये चीज़ आपके पास में क्लियर हो जाती है, ओके। अब देखिए ईयर ज़ीरो मतलब कि खर्चा, टोटल सबसे पहले कुछ खर्चा करना पड़ता है, ऐसे ही इनकम कोई नहीं देता, तो कितना खर्चा करना है sir, two lakh rupees. Initial investment, investment का मतलब खर्चा, टू लाख रुपीज़ खर्चा करना है। अब टू लाख रुपीज़ लिख दिया। अब इलस्ट्रेशन थ्री में ही बताया था कि अगर खर्चा हो रहा है तो ऑलवेज आप इसे माइनस में दिखाएंगे, मतलब कि ब्रैकेट में, ठीक है। खर्चा है तो माइनस में दिखाएंगे, अगर आपके पास में इनकम है तो उसे प्लस में दिखाएंगे। कहता है कि फ्यूचर में इनकम स्टार्ट हो जाएगी आपकी, हर साल आपको पचास पचास हज़ार रुपये मिलेंगे, तो फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे मिलेगा, फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे मिलेगा, इसके बाद फिफ्टी थाउजेंड, हर साल फिफ्टी थाउजेंड ही मिलना है, सेम अमाउंट, ठीक है। और कहीं ना कहीं अगर आप इसका डिफरेंस देखेंगे तो कहीं ना कहीं आप कहेंगे कि यहाँ तो प्रॉफिट हो रहा है, दो लाख का खर्चा है, ठीक है, और सामने कितना मिल रहा है, दो लाख पचास हज़ार, मतलब कि पचास हज़ार का फ़ायदा दिख रहा है। आप तो यही कहेंगे पचास हज़ार का फ़ायदा है तो बहुत ज़्यादा बेहतर आपके पास में इन्वेस्टमेंट है, लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि यहाँ पे अमाउंट फ्यूचर में मिलनी है तो उसकी आज की वैल्यू क्या है वो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो देखिए ईयर ज़ीरो पे तो पीवी फैक्टर वन ही रहता है, मैंने आपको बताया। ईयर ज़ीरो पे कोई भी हमारे पास में पीवी फैक्टर नहीं होता है, ईयर ज़ीरो पे always PV factor is equal to one, ठीक है। तो यहाँ पे टू लाख इंटू वन करेंगे तो यहाँ पे टू लाख ही खर्चा है, क्योंकि टू लाख आज ही खर्चा करना है तो उसकी आज ही आज की वैल्यू क्या रहेगी सर, टू लाख। ये समझिए यहाँ पे वन क्यों ऑलवेज होता है ईयर ज़ीरो पे, ईयर ज़ीरो पे वन इसलिए होता है क्योंकि आज जो खर्चा करना है उसकी वैल्यू तो आज की ही है ना। टू लाख आज खर्चा करना है उसकी आज की वैल्यू क्या रहेगी, वही तो है, आज तो ही, आज ही तो हम पे कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू भी टू लाख रहेगी। लेकिन एक साल बाद, दो साल बाद, तीन साल बाद, चार साल बाद, पाँच साल बाद उसकी आज की वैल्यू बदल जाएगी, क्योंकि टाइम पीरियड बढ़ गया। यहाँ पे कोई टाइम पीरियड का गैप ही नहीं था। अगर टाइम पीरियड का गैप नहीं है तो वही तो आज की वैल्यू है। दो लाख आज खर्चा कर रहे हो और मैं पूछूँ कि आज की वैल्यू बता दो तो वही दो लाख है, लेकिन पचास हज़ार एक साल बाद आपको मिलेंगे, तो उसकी आज की वैल्यू क्या रहेगी, उसके लिए पीवी फैक्टर है, राइट। तो ईयर वन से स्टार्ट होता है पीवी फैक्टर। तो आइए स्टार्ट करते हैं पीवी फैक्टर को कैलकुलेट करना। पीवी फैक्टर को कैलकुलेट कैसे करते हैं, उसका एक फॉर्मूला होता है one divide by one plus R की पावर एन, ठीक है। और इसको हमें कैलकुलेट क्या हर बार करना है, आंसर is no, पहली बार करना है, उसके बाद तो इक्वल टू प्रेस करना है, ठीक है। ये चीज़ भी मैं आपको यहाँ पे बता चुका था, ओके। ये चीज़ भी आपके पास में क्लियर है। तो one divide by one plus R यहाँ पे करेंगे। पीवी फैक्टर सबसे पहले आर कितना है, ठीक है, आर कितना है, आर है ट्वेल्व परसेंट। यहाँ पे रेट ऑलवेज क्वेश्चन में गिवन होगा, तो ये ट्वेल्व परसेंट है, ट्वेल्व परसेंट, ठीक है। तो आर ट्वेल्व परसेंट है, तो ट्वेल्व परसेंट से स्टार्ट करते हैं। तो one divide by one plus R मतलब कि one divide by one plus twelve percent मतलब कि one divide by one plus twelve, one divide by one plus one point twelve आ गया, ठीक है। इज इक्वल टू प्रेस करेंगे, आपके सामने पीवी फैक्टर आ जाएगा zero point eight nine two eight, ठीक है। चार डेसिमल तक, चार डिजिट तक हम लेंगे, इसके बाद यहाँ पे लेने की कोई ज़रूरत नहीं, मैक्सिमम चार या फिर तीन आप ले सकते हैं एज आपको जैसा सही लगे, ठीक है। अब बस equal to equal to press करते जाना है, आपके सामने आंसर, ठीक है। तो इक्वल टू प्रेस किया, आपके सामने zero point seven nine seven two, ठीक है। इसके बाद और एक बार इक्वल टू प्रेस करेंगे तो थर्ड ईयर का मिल जाएगा zero point seven one one eight, ठीक है। और एक बार इक्वल टू प्रेस करेंगे zero point six three five five, उसके बाद और एक बार इक्वल टू तो फिफ्थ ईयर का zero point five six seven four, ठीक है। अब बस इससे मल्टीप्लाई करते ही हमें प्रेजेंट में इसकी कितनी वैल्यू होगी वो मिल जाएगी। तो एक साल बाद जो पचास हज़ार मिलने वाले उसकी आज की वैल्यू क्या रहेगी, तो पचास हज़ार into point eight nine two eight, तो उसकी आज की वैल्यू कितनी है, forty four thousand six hundred forty, ठीक है। तो मतलब जो हम पचास हज़ार देख रहे हैं वो असल में पचास हज़ार है ही नहीं, वो आज का कितना है forty four thousand six forty, मतलब कि जो पार्ले जी आज forty four thousand six forty में मिल रहा है वो फ्यूचर में कितना, एक साल बाद अगर आपको पे परचेज़ करना है तो पचास हज़ार पे करना पड़ेगा इस क्वांटिटी के लिए हमारे एग्जाम्पल से, ठीक है। दो साल बाद अगर पार्ले जी परचेज़ करना चाहते हो तो यहाँ पे कितना होगा, पचास हज़ार into point seven nine seven two, तो यहाँ पे thirty nine thousand eight sixty आपका आंसर आ रहा होगा। मतलब कि आज आप जो thirty nine thousand eight sixty में परचेज़ कर पाते हो पार्ले जी की जितनी क्वांटिटी, दो साल बाद अगर परचेज़ करोगे तो उसके लिए कितना पे करना पड़ेगा? पचास हज़ार। दो साल बाद की बात कर रहे हैं, दो साल बाद पे परचेज़ करना है तो पचास हज़ार पे करना पड़ेगा, जिसकी आज की वैल्यू कितनी होगी? Thirty nine thousand eight sixty. ठीक है, जैसे जैसे आप जो है दूर दूर जाते जाएंगे उसकी प्रेजेंट में वैल्यू कम होती जाएगी। सीधी सी बात है, इन्फ्लेशन इतना बढ़ता जाता है कि जैसे ही दूर जाओगे आपकी प्रेजेंट वैल्यू कम होती जाएगी। ठीक है, क्योंकि आज जो पाँच रुपये में मिल रहा है, हो सकता है दो साल बाद उसके लिए आपको सात रुपये पे करने पड़े, पाँच साल बाद दस रुपये, दस साल बाद पंद्रह रुपये। ठीक है, तो बढ़ती जाएगी महंगाई। इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलता है कि महंगाई बढ़ेगी, आपका जो वैल्यू है वो डाउन होता जाएगा। ठीक है, तो देखिए पचास हज़ार इंटू करते जाइए, पचास हज़ार into point seven one one eight, तो thirty five thousand five hundred ninety. इसके बाद fifty thousand into point six three five five, तो thirty one thousand seven seventy five. ठीक है, इसके बाद fifty thousand into point five six seven four, तो twenty eight thousand thirty three hundred seventy. ठीक है, लगाइए इसका टोटल, पता चल जाएगा कि इन्वेस्टमेंट करने लायक है कि नहीं। अगर आंसर प्लस में आ रहा है, ठीक है, पॉजिटिव आ रहा है, तो इन्वेस्टमेंट करने लायक है, वरना नहीं। तो अगर मैं इसका टोटल करूँ तो टू लाख माइनस है। ठीक है, इसके बाद plus forty four thousand six forty plus thirty nine thousand eight sixty plus thirty five thousand five hundred ninety plus thirty one seven seventy five plus twenty eight three seventy is equal करूँ तो मेरा यहाँ पे answer nineteen thousand seven hundred sixty five, लेकिन माइनस में आ रहा है। तो यहाँ पे हम कहेंगे कि नॉट एक्सेप्टेबल. ठीक है, नॉट एक्सेप्टेबल. यही चीज़ तो मैं आपको समझाना चाहता था, यही चीज़ जो ये एग्जांपल मैं आपको समझा रहा है, ये चीज़ आपको समझाना चाहता था कि देखिए कोई नॉर्मल पर्सन अगर ये चीज़ समझेगा, ये स्कीम आएगा, आपके पास में कोई पर्सन आया, ठीक है, कहता है कि दो लाख रुपए आपको जो है आज इन्वेस्ट करना है, फ्यूचर में पाँच साल तक पचास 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 हज़ार रुपये मिलेंगे और आपको टोटल कितना मिलेगा सर, इसका टोटल कितना मिलेगा, दो लाख पचास हज़ार। दो लाख पचास हज़ार मिलेंगे। कोई भी नॉर्मल पर्सन ये कहेगा कि बढ़िया स्कीम है भाई, पचास हज़ार एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, लेकिन क्या असल में ऐसा है? Answer is no.
अगर इसकी प्रेजेंट वैल्यू कन्वर्ट करे जाए, ठीक है, क्योंकि आप कंपैरिजन ही गलत कर रहे हैं, जो फ्यूचर में मिलना है उसकी आज की वैल्यू पचास हज़ार थोड़ी ना है, पाँच साल बाद जो पचास हज़ार है उसकी आज की वैल्यू पचास हज़ार थोड़ी ना है, ठीक है, कहीं ना कहीं कंपैरिजन ही गलत हो रही है, ठीक है। एक बड़ा सा एकदम मोटा आदमी है, उसकी कंपैरिजन एकदम पतले आदमी से की जाए तो क्या बराबरी की कंपैरिजन है? आंसर इज़ नो, ठीक है, बराबरी इक्वल में होती है, ठीक है, बराबर पर्सन में हो जाएगी। तो यहाँ पे भी हमें जो ये चीज़ है उसे इक्वल लेना पड़ेगा। आप टू लाख के साथ एक कंपैरिजन कर रहे हैं तो इनको भी कन्वर्ट करके इक्वल करना पड़ेगा। इक्वल करने से पता चल गया कि ये तो एक्सेप्टेबल ही नहीं है, क्योंकि एनपीवी माइनस में आ रहा है, कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा है। इसके बजे इसके वजह यहाँ पे आप जो है टू लाख कहीं और इन्वेस्ट करते तो आपको कहीं ना कहीं ज़्यादा पैसा मिलता है इससे, ठीक है। यहाँ पे तो एनपीवी नेगेटिव आ रहा है, मतलब कि आपको नुकसान हो रहा है। तो एज़ पर मार्केट अगर आप कहीं पे और इन्वेस्ट करते तो कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा अर्निंग होती, यहाँ पे तो आपके पास में नुकसान हो रहा है, ये कहना चाहता है, ठीक है। बस इसी के साथ एक और टेक्निक पढ़ानी थी आपको कि मैं कहूँ कि जब आपके पास में व्हेन, इसे और करके लिखेंगे इसको, ऐसे क्वेश्चन को जहाँ पे और यहाँ पे लिखेगा ऐसे क्वेश्चन जहाँ पे question where the cash inflow, जो कैश इनफ्लो है आपके पास में, इस क्वेश्चन में देखें तो पचास पचास हज़ार देखिए हर साल कैश इनफ्लो है आपके पास में। When question जो है जहाँ पे कैश इनफ्लो आपका सेम रहता है फॉर the all year, ठीक है, cash inflow are, cash inflows are same for the all years, ठीक है, हर साल आपका कैश इनफ्लो आपके पास में अगर सेम है, ठीक है, फॉर ऑल ईयर्स, ठीक है, then there is another, there is another technique, एक दूसरी और एक टेक्निक होती है to solve the question, Question as per ICAI, ठीक है, आईसीएआई रिकमेंड करता है, ठीक है, आप इस तरीके से कैलकुलेशन करिए और टाइम बचाइए। बेसिकली ये शॉर्टकट वे है, थोड़ा सा आपको शॉर्टकट आपको दिखेगा एज पर आईसीएआई, ठीक है, ये आईसीएआई रिकमेंडेड है, ठीक है, तो ये आपको बिल्कुल आप इसे फॉलो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या है दूसरी मेथड, देखिए दूसरी मेथड है, आप एक काम करिए कि देखिए कॉलम तो वही बनानी है, ठीक है, year cash flow into PV factor और इज इक्वल टू आपके पास में एनपीवी आ जाएगा, ठीक है। कॉलम तो वही बनानी है, लेकिन ऐसा जब होगा कि जब आपकी इनकम जो है वो हर साल सेम है, ठीक है, सेम अमाउंट, जैसे कि यहाँ पे पचास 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 हज़ार है, ऐसा सेम अमाउंट है, तो हम क्या करेंगे, शॉर्टकट लेंगे। सबसे पहले तो ईयर ज़ीरो तो लिखना ही लिखना है, ईयर ज़ीरो में जो खर्चा है वो तो लिखना ही लिखना है, टू लाख। ईयर ज़ीरो का पीवी फैक्टर वन होता है वो लिखना ही लिखना है, और two lakh into one two lakh ही आता है माइनस, ठीक है, वो तो लिखना ही लिखना है। ये चीज़ किसके लिए है, मैंने लिखा है कैश इनफ्लो के लिए। जो मैं बात कर रहा हूँ वो कैश इनफ्लो, कैश आउटफ्लो तो एज it is आपको लिखना है जैसे कि हम करते हैं। यहाँ पे चीज़ कैश इनफ्लो के लिए है। कैश इनफ्लो में आपको थोड़ी सी शॉर्टकट मिलेगी, कैसे, देखिए यहाँ पे कहता है कि अगर हर साल, हर साल अगर आपका इनकम सेम है, इनफ्लो अगर सेम है, तो आप एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं one two five year, one two five years, और आप पाँचों साल का यहाँ पे कंबाइनली लिख सकते हैं। मतलब कि हर साल का आपका कैश फ्लो कितना है, पचास हज़ार, ठीक है, हर साल का कैश फ्लो कितना है, पचास हज़ार इंटू पाँच साल का जितना भी पीवी फैक्टर होता है उसका टोटल यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए, उसका टोटल यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपके पास में क्या आ जाएगा सर, डायरेक्टली एनपीवी आ जाएगा और वही आंसर आएगा, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे करें तो देखिए पीवी फैक्टर कैसे निकलता है, पीवी फैक्टर आपके पास निकलता है is equal to one divide by one plus R की पावर एन, ठीक है। ईयर वन के लिए हम कैलकुलेट करते हैं, ईयर टू के लिए तो करते नहीं है, डायरेक्ट इक्वल टू ही प्रेस करते हैं। तो देखिए ईयर वन के लिए कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, one divide by one plus twelve percent है, ठीक है। आर कितना है, ट्वेल्व परसेंट, क्वेश्चन में गिवन है ट्वेल्व परसेंट, यहाँ पे वन करेंगे, ईयर वन है तो वन आएगा, टू है तो टू आएगा, थ्री है तो थ्री आएगा, लेकिन हम ईयर वन के लिए कैलकुलेट करते हैं, बाकी तो इक्वल टू ही प्रेस करना होता है। तो यहाँ पे कितना आएगा करिए, one divide by one point twelve हो जाएगा, वन प्लस ट्वेल्व परसेंट मतलब कि वन पॉइंट ट्वेल्व, तो one divide by one point twelve मतलब कि zero point eight nine two eight आएगा, ठीक है। अब देखिए सिंपल सी बात मेरी समझिएगा, जल्दी से कैलकुलेटर में आपको मैं ट्रिक बता रहा हूँ। आपके कैलकुलेटर में एक बटन होना चाहिए, ठीक है। आपके कैलकुलेटर में एक बटन होना चाहिए, कौन सा देख लीजिएगा, जीटी। जीटी करके ऐसा बटन होगा जिसका, जिस पे मैंने वीडियो भी अभी अभी अपलोड कर दिया है कि जीटी का यूज़ क्या होता है, वो वीडियो आप देख सकते हैं, छोटा सा वीडियो है, ठीक है, चार पाँच मिनट्स का, जहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन लेके आपको जीटी का ऑप्शन का यूज़ मैंने बता दिया, ठीक है। वही मैं यहाँ पे रिपीट करने चला हूँ और मैं यहाँ पे मान के चलता हूँ कि वो आपने वीडियो देख लिया, अगर नहीं देखा तो वो एक बार देख लीजिएगा, फिर उसके बाद ये वापस से स्टार्ट करिएगा तो अंडरस्टैंडिंग आपकी इंक्रीज़ हो जाएगी। वो पहले देखेंगे उसके बाद ये देखेंगे, पहले ये नहीं, पहले वो देखेंगे इसके बाद ये देखेंगे। तो यहाँ पे जीटी का ऑप्शन होगा, वो आपको यूज़ करना है। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, क्यूमुलेटिव कहते हैं इसको, ठीक है। जब हम सारे ईयर्स का टोटल लेते हैं, ठीक है, पीवी फैक्टर का टोटल लेते हैं तो उसको हम नाम लेते हैं क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस से, सॉरी क्यूमुलेटिव आपके पास में प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, ठीक है, क्यूमुलेटिव कह सकते हैं या फिर सम ऑफ वर्ड यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, सम ऑफ पीवी फैक्टर इस तरीके से भी लिख सकते हैं, सम ऑफ पीवी फैक्टर। तो सम ऑफ पीवी फैक्टर हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। कैसे देखिएगा, सिंपल सी चीज़ है, कैलकुलेटर ले लीजिएगा, सिंपली हमें जीटी ऑप्शन का प्रेस करना है और हमारे सामने आंसर आ जाएगा। One divide by one point twelve करेंगे तो ये आंसर आएगा, मैंने आपको लिखवाया, ठीक है। अब कैलकुलेटर में ये आपको दिख रहा होगा zero point eight nine two eight five seven इस तरीके से। अब सिंपली इक्वल टू प्रेस करना है, ठीक है, ये फर्स्ट ईयर का हमें कितने चाहिए, पाँच साल तक। तो देखिए फर्स्ट ईयर का मिल चुका है, इसके बाद इक्वल टू प्रेस करिए, सेकेंड ईयर का मिलेगा इक्वल टू, तो zero point seven nine seven one इस तरीके से आ रहा होगा। वापस से इक्वल टू प्रेस करेंगे तो थर्ड ईयर के लिए, वापस से इक्वल टू तो फोर्थ, और वापस से इक्वल टू फिफ्थ ईयर। अब रुक जाइए, फिफ्थ ईयर के लिए आपके पास में आ गया होगा, कैलकुलेटर में दिख रहा होगा zero point five six seven four two six इस तरीके से। अब सिंपली क्या करना है, क्यूमुलेटिव निकालने के लिए, इन सब का टोटल निकालने के लिए हम कुछ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ लिखने नहीं बैठेंगे कि यहाँ पे ऐड करेंगे, ये ऐड करेंगे, इसका टोटल निकालेंगे, ऐसा कुछ नहीं करेंगे, एकदम शॉर्टकट है। आपके सामने कैलकुलेटर में क्या दिख रहा है, zero point five six seven four. अब सिंपली जी टी प्रेस कर देंगे, आपका टोटल आ जाएगा। जी टी प्रेस कर देंगे, इसका टोटल आ जाएगा three point six zero four seven. आप चाहे तो ऐसे लिख लिख के भी कर सकते हैं, ठीक है। आप चाहे तो ईयर वन का टू कर का फिर आप जो है इसका टोटल करेंगे, देखिए इसका भी वही आएगा zero point eight two eight, ठीक है। इसके बाद प्लस करेंगे zero point seven nine seven two plus zero point seven one one eight plus zero point six three five five plus zero point five six seven four is equal to करेंगे, ये आंसर वही आएगा three point six zero four seven.
ठीक है, ये जीटी का आपका बेनिफिट है कि आपको इसका टोटल नहीं करना पड़ता। आपके पास में जो इक्वल टू के प्रेस करने से जो भी आंसर आता है, जीटी का मतलब होता है कि वो जीटी प्रेस करने से इक्वल टू आपने जितनी भी बार प्रेस किया है वो सारे आंसर का वो टोटल निकाल के दे देता है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे जितनी भी बार इक्वल टू प्रेस करा था, इक्वल टू प्रेस करके ये सारा अमाउंट निकाला था। ठीक है, उसका यहाँ पे उसने जीटी एक बार बटन प्रेस करने से डायरेक्टली वो टोटल दे देता है। तो टोटल से हम मल्टीप्लाई कर दे तो भी आंसर वही आएगा। देखिए fifty thousand into three point six zero seven four seven, तो यहाँ पे आंसर आएगा one eight zero two three five. और अगर इसका टोटल निकाले, एन पी वी निकाले, ठीक है, एन पी वी निकाले तो एन पी वी कितना आ रहा है, N P V is equal to आपका आएगा nineteen thousand seven hundred sixty five, जो कि यहाँ पे भी आ रहा था। ठीक है, नाइनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। ये आपका एक ट्रिक होता है शॉर्टकट, इतना कैलकुलेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। आप सिंपली देखिए कि कॉमन आपके पास में यहाँ पे क्या इनफ्लो है, क्या हर एक इनफ्लो सेम है, तो जो इनफ्लो सेम है पहले यहाँ पे लिख दीजिए पचास हज़ार, पचास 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 है तो पचास हज़ार लिख दिया। यहाँ पे लिख दिया one two five year, six year, seven year जितने भी होंगे। ठीक है, और यहाँ पे मल्टीप्लाई क्या कर देंगे, उस, उसी पाँचों साल का यहाँ पे जो पी फैक्टर बनता है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, आपके सामने आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। ये थोड़ा सा बड़ा आपके पास में कैलकुलेशन रहता है, ये छोटा। इसी को मैं अगर एक और एग्जांपल से समझाऊँ तो देखिए बहुत ज़्यादा सिंपल है कि मान लीजिए मैं कहता हूँ कि मान लीजिए आपके पास में कोई चॉकलेट है, ठीक है, चॉकलेट है वो रुपीज़ दो की एक मिलती है, ठीक है, रुपीज़ टू की एक चॉकलेट है। मैं कहूँ कि आप एक काम करिए, दो रुपये की एक चॉकलेट लेके आइए, आप लेके आए एक चॉकलेट, ठीक है, तो दो रुपये आपने पे कर दिए टोटल। मैंने दूसरी बार कहा कि एक और चॉकलेट लेके आइए, ठीक है, तो आप वापस से एक चॉकलेट लेके आए, उसके लिए भी आपने दो रुपये पे कर दिए। मैंने वापस से कहा कि और एक लेके आइए, तो आपने वापस से एक और चॉकलेट लेके आ गए। मैंने कहा वापस से एक बार लेके आइए, तो आप वापस से एक बार पे करके आए दो रुपये। मैंने कहा और एक बार अब लास्ट टाइम लेके आइए, आपने एक और चॉकलेट लेके आए। अब यहाँ पे मैं कहूँ कि टोटल आपने इस चॉकलेट पे कितना खर्चा किया है, टोटल इस चॉकलेट पे कितना खर्चा किया, मेरे पास कितनी चॉकलेट आई, one two three four five, total मैंने पाँच चॉकलेट्स परचेज़ करी है, ठीक है, टोटल मैंने पाँच चॉकलेट्स परचेज़ करी है, ठीक है।
एक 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 बार भेज के मैंने आपको पाँच बार भेजा, दो दो रुपये की एक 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 लेके आइए, और मैंने कहा कि टोटल कितना खर्चा किया। अब इसमें खर्चा फाइंड आउट करने का दो तरीका हो सकता है, या तो आप एक काम करिए दो इंटू वन, दो इंटू वन इस तरीके से ये अमाउंट निकालिए और कैलकुलेटर में two plus two plus two plus करके अमाउंट निकालिए, ठीक है। इन सभी का टोटल निकालिए और आप यहाँ पे टोटल लिखिए। दूसरा तरीका होता है कि सीधा सा मेथड, देखिए पाँच चॉकलेट लिया है, दो रुपये की एक चॉकलेट है, ठीक है, तो सीधी सी बात है डायरेक्ट आप जो है मल्टीप्लाई करिए पाँच इंटू दो, डायरेक्ट आपको पता चल जाएगा कि हमने कितना खर्चा किया है, दस रुपये। बात दोनों एक ही, आप दो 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 करके आप ऐड करें और आंसर निकालिए, या फिर डायरेक्टली पाँच आपने चॉकलेट करी है, सबकी वैल्यू दो ही रुपये, देखिए सबकी वैल्यू दो रुपये तो ही मल्टीप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे भी वही मैं कह रहा हूँ कि अगर सारे ईयर्स की वैल्यू एक ही है तो आप जो है क्यूमुलेटिव के साथ, क्यूमुलेटिव मतलब कि यहाँ पे मैंने क्या क्यूमुलेटिव लिया, पाँच चॉकलेट्स, जबकि यहाँ पे जब प्रेजेंट वैल्यू की बात करें, नेट प्रेजेंट वैल्यू, तो यहाँ पे चॉकलेट्स वगैरह नहीं होते, यहाँ पे पीवी फैक्टर होते हैं। पीवी फैक्टर का क्यूमुलेटिव ले लेना है, वो मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। वैल्यू तो पचास हज़ार सबकी है, तो पचास हज़ार इंटू पाँच चॉकलेट्स मतलब कि आपके पास में पीवी फैक्टर का क्यूमुलेटिव, राइट। तो यहाँ पे वही एग्जांपल मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप दोनों तरीके से कर सकते हैं, लेकिन आसान कौन सा रहेगा, ये वाला, ठीक है, कि डायरेक्ट देखिए भाई पाँच चॉकलेट्स है, हर एक की वैल्यू दो रुपये है, तो पाँच इंटू दो करेंगे डायरेक्ट दस रुपये आ जाएंगे, या फिर आप जो है मल्टीप्लाई कर करके इस तरीके से भी कर सकते हैं, आपके हाथ में कैसे कैलकुलेशन करना। लेकिन जो दूसरी मेथड है वो आई सी आई द्वारा आपके एक्सेप्टेड मेथड है, ठीक है, और आसान मेथड है, तो उस तरीके से भी कर सकते हैं। लेकिन अप्लाई कब होगी, जब हर एक साल का इनफ्लो सेम होगा, ठीक है। इसलिए मैंने नोट्स लिखवाई कि एवरी ईयर का इनफ्लो जो है वो सेम होना चाहिए, ठीक है। सेम है तो ही आपकी अप्लाई होगी, वरना नहीं। जैसे कि प्रोजेक्ट बी में देखूं तो इनफ्लो क्या सेम है हर एक साल में? नहीं, चालीस, पचास, सत्तर, सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव है। तो हर एक साल का यहाँ पे इम्पोर्टेंट ये है कि हर एक साल का ही एक, हर एक ही होना चाहिए इनफ्लो, ठीक है। दो साल तीन साल ऐसा नहीं, हर एक साल का इनफ्लो सेम है तभी हम क्यूमुलेटिव अप्लाई कर सकते हैं, वरना नहीं। क्या हर एक साल का सेम है? आंसर is no. दो साल का सेम है, तीन साल का सेम है, वो नहीं देखना, हर एक साल का सेम है, आंसर is no. तो फिर आपको इंडिविजुअली कैलकुलेट करना पड़ेगा, मतलब कि इस तरीके से इंटू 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 इंटू। लेकिन हर एक साल का अगर आपके पास में इनफ्लो सेम है तो आप इस तरीके से सिंपल वे में कैलकुलेशन कर सकते हैं और अपना मार्क्स जो है वो कवरेज कर सकते हैं, प्लस अपनी टाइमिंग की बचत भी कर सकते हैं, राइट। इन लोगों ने यहाँ पे कैसे कैलकुलेट किया? अच्छा, इन लोगों ने यहाँ पे पी फैक्टर से मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कर करके कैलकुलेशन किया है। लेकिन आप देखेंगे कि जैसे जैसे हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे ये आईसीएआई भी आपको ऐसी इसी तरीके से सिखाना स्टार्ट कर देगा, इस तरीके से, ठीक है, कि आपको एग्जाम ओरिएंटेड यही मेथड प्रिस्क्राइब रहेगी, क्योंकि आप टाइम बचाना चाहते हैं और यही मेथड आपके पास में प्रिस्क्राइब रहेगी। जैसे जैसे क्वेश्चन करेंगे आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। अब प्रोजेक्ट नंबर बी सी और डी आपके पास में होमवर्क में रहेंगे। करना क्या है, कुछ भी नहीं, ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से आपको पीवी फैक्टर लेना है और सारे का मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। अगर आज जो आंसर पॉजिटिव आ रहा है तो वो एक्सेप्टेड है, आंसर नेगेटिव है तो वो एक्सेप्टेड नहीं है। लेकिन हालांकि इन लोगों ने यहाँ पे एक्सेप्टेड है नहीं भी है ऐसा पूछा ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एनपीवी निकालिए, प्लस और माइनस जो भी आंसर आता है वो दे दीजिए। एक्सेप्टेड है या फिर नहीं है वो तो पूछा ही नहीं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर माइनस आंसर आ रहा है तो वो एक्सेप्टेड नहीं है, प्लस आंसर आ रहा है तो वो एक्सेप्टेड है, क्योंकि अगर पॉजिटिव प्रॉफिट हो रहा है, पॉजिटिव का मतलब प्रॉफिट और नेगेटिव का मतलब लॉस हो रहा है, ठीक है, तो प्रॉफिट हो रहा है तो बढ़िया है, वो एक्सेप्टेड है। अब इसके बाद नेक्स्ट मेथड पे आ जाएंगे। नेट प्रेजेंट वैल्यू मेथड आपकी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है, नेट प्रेजेंट वैल्यू यहाँ पे ख़त्म हो जाती है, ठीक है। तो इसी से ही रिलेटेड यहाँ पे जो हमने खाली जगह छोड़ी थी वहाँ पे हम लिखेंगे। चलिए यहाँ पे लिख लीजिए। सबसे पहले अच्छा एक और चीज़ कि यहाँ पे इनका आंसर कितना आ रहा था, नाइनटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी, और हमारा कितना आ रहा था नाइनटीन थाउजेंड सेवन सिक्सटी फाइव। तो आंसर क्यों मैच नहीं हो रहा है, क्योंकि पॉइंट की वजह से। ये तीन पॉइंट तीन डिजिट ले रहे, तीन डेसिमल, और हमने चार लिया है। आंसर क्या करेक्ट माना जाएगा, आंसर is yes. अगर कोई और गलती नहीं है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे डिजिट की वजह से आपके पास में आंसर मैच नहीं हो रहा है, मतलब कि दस बीस रुपये आगे पीछे हो रहा है, ठीक है, पच्चीस पचास ऐसा हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ इसका ही कारण है, तो आपका आंसर पूरा का पूरा राइट माना जाएगा। लेकिन अगर आपने कोई गलती करी है तो उसके मार्क्स कटेंगे। लेकिन यहाँ पे आपके पास में कोई गलती ना हो तो आपके पास में ये पूरे, पूरे का पूरा आंसर करेक्ट माना जाएगा, पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे जो मैंने चीज़ बताई वही लिखनी है, बेसिकली कुछ भी और नया नहीं लिखना है। ये लीजिए टोटल चार स्टेप में हमें काम करना होता है अगर हमें नेट प्रेजेंट वैल्यू टेक्निक को यूज़ करना है। सबसे पहले आपको स्टेप यहाँ पे फॉलो करना है कि एक फॉर्मेट क्रिएट कर दीजिए, ईयर, कैश फ्लो का एक कॉलम, पीवी फैक्टर का एक कॉलम और एनपीवी का एक कॉलम, टोटल चार कॉलम बना दीजिए। स्टेप टू एक काम करिए, इनिशियल इन्वेस्टमेंट सबसे पहले लिखिए और ईयर ज़ीरो में लिखिएगा, क्योंकि सबसे पहले खर्चा करना पड़ता है, उसके बाद इनकम होना स्टार्ट होता है। तो ईयर ज़ीरो में करेंगे और ये खर्चा है, आउटफ्लो है, माइनस में लिखेंगे, ठीक है। स्टेप थ्री इनफ्लो आप लिखिए और उसके बाद उसे मल्टीप्लाई करिए पीवी फैक्टर से। पीवी फैक्टर के लिए रेट ऑलवेज क्वेश्चन में गिवन होता है, वहाँ से निकालेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे। और स्टेप नंबर फोर हम क्या करेंगे, सिंपली इनफ्लो इनटू आपने जो पीवी फैक्टर किया, ठीक है, ये जो आपने total cash flow into PV factor किया, ठीक है, ईयर ज़ीरो के लिए पीवी फैक्टर वन होता है, उससे मल्टीप्लाई करके आपने आंसर निकाला होगा। इन सब का टोटल पी एन पी वी निकल के आ जाएगा। जैसे कि हमने इस क्वेश्चन में देखा कि हमने क्या किया, ईयर ज़ीरो पे ये वन इंटू कर दिया, ये यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड इंटू कर दिया, ये सारे मल्टीप्लाई करके इसका जो टोटल है वो एन पी वी बनेगा। ये आपके पास में एन पी वी।
ठीक है, ये आपके पास में एनपीवी, एनपीवी कितना है 19,765, ठीक है, ये आपके पास में एनपीवी आ जाएगा, राइट। तो ये चीज़ आपके पास में आ जाती है, ये चीज़ आप नोट डाउन कर देंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट यहाँ पे टेक्निक पे हम चले। नेक्स्ट टेक्निक पे जाने से पहले एक और मैं क्वेश्चन करवाना चाहूँगा। एक और क्वेश्चन यहाँ पे करेंगे जो बेसिकली अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड करनी है। ऐसे क्वेश्चन आपके पास में आईसीएम मॉड्यूल में है, ठीक है। प्रैक्टिकल जब हम क्वेश्चन करेंगे, प्रैक्टिकल पार्ट में आपके पास में है तो यहाँ पे करेंगे, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ पे सिंपली अंडरस्टैंडिंग दे दूँ ताकि दो दो बार आपके पास में रिवीजन हो जाए। एक एग्जाम्पल लिखेगा, एग्जाम्पल देखिए आपके सामने यहाँ पे क्वेश्चन है और क्वेश्चन में ऊपर लिख दूँ कि कैलकुलेट या फिर कंप्यूट एनपीवी, ठीक है। तो यहाँ पे पता चल गया कि एनपीवी टेक्निक से आपको यहाँ पे पूछा गया। इन्फॉर्मेशन आपको कहा है कि सबसे पहले इनिशियल इन्वेस्टमेंट, इनिशियल का मतलब होता है बिगनिंग, ठीक है, एट द ईयर ज़ीरो, मैंने जैसे कि कहा ईयर ज़ीरो पे कुछ खर्चा करना पड़ता है। इनिशियल का मतलब क्या होता है, बिगनिंग, ठीक है। तो इनिशियल का मतलब अगर पता ना हो तो लिख लीजिएगा, इस क्वेश्चन को नोट डाउन करिएगा, सॉल्यूशन भी नोट डाउन करिएगा। तो इनिशियल का मतलब बिगनिंग, बिगनिंग आपके पास में कुछ इन्वेस्टमेंट रिक्वायर होगा। सबसे पहले आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा दो लाख रुपए का, ठीक है। दो लाख का इन्वेस्टमेंट करोगे तो कहता है कि इनफ्लो कितना मिलेगा, इनफ्लो कैसे मिलेगा, तो इनफ्लो के बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन आपको गिवन है। इनफ्लो के बारे में इंफॉर्मेशन कहता है कि ईयर ज़ीरो में आपको दो लाख का खर्चा करना है, ईयर वन से आपको इनकम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। फर्स्ट ईयर में टेन थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगे, सेकेंड ईयर में ट्वेंटी थाउजेंड, थर्ड ईयर में फिफ्टी थाउजेंड और फोर्थ ईयर में सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ आपको मिलेंगे। तो इस तरीके को कुछ इन्वेस्टमेंट है। लेकिन यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, कहता है but but there is also required extra investment. आपको यहाँ पे पूरे ये जो इन्वेस्टमेंट का पूरा टाइम पीरियड है चार साल का, इसमें एक और एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ेगा, कहता है दस हज़ार रुपये का, ठीक है। तो यहाँ पे एक कंडीशन है, अगर इन्वेस्टमेंट आपको इस तरीके से इनकम चाहिए, अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कंडीशन क्या है कि एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ेगा, लेकिन कब, कहता है एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट दस हज़ार का करना पड़ेगा इन ईयर थ्री। ईयर थ्री में आपको एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, मतलब कि दस हज़ार खर्चा और करना पड़ेगा, तो आपको ये सारी की सारी इनकम प्रोवाइड होगी। पहले ही आपको बता दिया जा रहा है, ठीक है। तो अगर आपको ये इन्वेस्टमेंट पसंद आया तो आप इन्वेस्ट करिए, वरना नहीं। तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि एनपीवी निकालिए, क्या ये इन्वेस्टमेंट करने लायक है या नहीं। तो यहाँ पे मेन चीज़ यही पॉइंट है कि अब तक हमने जितने क्वेश्चन करे तो कहता था कि इनिशियल इन्वेस्टमेंट इतना दो लाख है, बस काम खत्म, इन्वेस्टमेंट देता था, इनकम देता था, हम उसे पीवी फैक्टर में कन्वर्ट करते थे और आपके पास में करता। लेकिन यहाँ पे नया एक पॉइंट है कि और खर्चा करना पड़ेगा, ईयर थ्री में और खर्चा करना पड़ेगा, तो इसकी कैसे ट्रीटमेंट होती है, सिंपल सी है, कोई यहाँ पे एक ही पॉइंट की ट्रीटमेंट है। तो देखिए सॉल्यूशन, सबसे पहले तो मुझे एनपीवी निकालने के स्टेप बाय स्टेप बताइए। सबसे पहला स्टेप था कि फॉर्मेट क्रिएट करिए, ठीक है, वही स्टेप से यहाँ पे आगे बढ़ेंगे। स्टेप मैंने आपको ऑलरेडी लिखवा है, आपने नोट डाउन किया होगा, तो स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे। सबसे पहले फॉर्मेट क्रिएट करेंगे ईयर, उसके बाद कैश फ्लो का एक column, cash flow, PV factor का एक कॉलम, पीवी फैक्टर और एनपीवी का एक कॉलम आपके पास, ठीक है, एनपीवी। चलिए तो यहाँ पे टोटल चार साल है तो कितना यहाँ पे ज़ीरो वन टू थ्री फोर, थोड़ा सा और यहाँ पे कॉलम को बढ़ा लेते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ तक ठीक है, चलो यहाँ तक ठीक है। तो यहाँ तक हम यहाँ पे कॉलम को बना लेते हैं, कैश फ्लो का कॉलम, पीवी फैक्टर का एक कॉलम और एनपीवी का एक कॉलम, ठीक है। पीवी फैक्टर के लिए मैं रेट यहाँ पे दे देता हूँ, रेट देना भूल गया। मान लीजिए आपके पास में cost of capital, cost of capital नाम से दे रहा हूँ मैं, रेट ऑफ रिटर्न भी कह सकता हूँ, कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी कहता हूँ, ठीक है, टेन परसेंट है, ठीक है। तो आपको एनपीवी निकालना है, तो यहाँ पे पीवी फैक्टर किसके हिसाब से, टेन परसेंट के हिसाब से निकालना है, बताइए। कैश फ्लो पहले लिख दीजिए, ठीक है। स्टेप नंबर वन हमने कंप्लीट किया। स्टेप टू क्या था कि सबसे पहले आप एक काम करिए, इनिशियल जो आपके पास में इन्वेस्टमेंट खर्चा जो ईयर ज़ीरो पे वो सबसे पहले लिखिए। स्टेप टू वही था। स्टेप टू क्या था, इनिशियल खर्चा जो आपके पास में वो लिखिए ईयर ज़ीरो में। तो यहाँ पे खर्चा बताइए, सबसे पहले स्टार्टिंग इनिशियल का मतलब ईयर ज़ीरो, दो लाख खर्चा करना है, दो लाख आप लिख देंगे। लेकिन क्या दो लाख ऐसे ही लिखेंगे? आंसर is no, minus में लिखना पड़ेगा, खर्चा है, खर्चा ऑलवेज माइनस में लिखा जाता है। तो दो लाख का खर्चा है और पीवी फैक्टर इसका ऑलवेज वन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे दो लाख इंटू वन, ये दो लाख आपका माइनस यही रहेगा। ये तो सबसे पहले काम कंप्लीट कर ही दो, ठीक है। स्टेप नंबर थ्री क्या है, क्या था स्टेप थ्री? आप एक काम करिए, इनफ्लो जितना गिवन है लिख दीजिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए उसके पीवी फैक्टर से। तो ओके, इनफ्लो बताइए, दस बीस पचास साठ, ten thousand, twenty thousand, fifty thousand था और सिक्सटी थाउजेंड था, एक बार चेक कर लूँगा, फिफ्टी और सिक्सटी एक बार चेक कर लूँगा, टेन ट्वेंटी फिफ्टी सिक्सटी, हाँ जी। अब इसको क्या करना है, स्टेप थ्री का मतलब यहाँ पे था कि इनफ्लो लिखिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए पीवी फैक्टर से। तो पीवी फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, पीवी फैक्टर बताइए टेन परसेंट के हिसाब से पीवी फैक्टर कैसे निकलता है, फिर से एक बार याद करवा दूँ। PV factor निकालने का जो फॉर्मूला है कैसा है sir, one divide by one plus R की पावर एन, ठीक है। और यहाँ पे इसकी ट्रिक भी यहीं पे लिख लेते हैं, ठीक है। वैसे तो मैंने आपको ऑलरेडी लिखवा दी है कॉस्ट ऑफ कैपिटल चैप्टर में, लेकिन फिर से यहाँ पे ट्रिक लिख लेते हैं, ठीक है। ट्रिक लिख लीजिए जल्दी से, ट्रिक क्या है। सबसे पहले कैलकुलेटर में आप one divide by one plus R की पावर एन, मतलब कि ईयर वन के लिए करेंगे, ठीक है। तो कैलकुलेटर आप ले लीजिए, इन कैलकुलेटर स्टेप वन आप यहाँ पे करेंगे one divide by one plus R, ठीक है, वन प्लस आर करेंगे और जो भी आंसर आया वो यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो one divide by year one के लिए आपके पास में आ जाएगा, जो भी आंसर आएगा। ये पी वी फैक्टर किसका आएगा, ईयर वन का, ठीक है। तो ईयर वन के सामने ये पी वी फैक्टर लिख लेना है। इसके बाद स्टेप टू आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपली प्रेस, सिंपली प्रेस करना है आपको equal to sign, press equal to button आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, वही आपको प्रेस करते चलना है और आपके पास में आंसर आ जाएगा। फॉर रिमेनिंग ईयर्स, ठीक है। सिंपली आपको रिमेनिंग ईयर के लिए इक्वल टू ही प्रेस करना है और आपके पास में आंसर, ये आपके पास में ट्रिक हो जाती है, कैलकुलेटर ट्रिक, ठीक, ओके। तो ये हमने नोट डाउन कर लिया, ये ट्रिक है। तो इसे सोल्व कर देते हैं जल्दी से। टेन परसेंट के हिसाब से पीवी फैक्टर निकालना है तो सबसे पहला step one divide by one plus R करेंगे, मतलब कि यहाँ पे आर टेन परसेंट है, वन प्लस टेन परसेंट मतलब कि वन पॉइंट वन, तो one divide by one point one करिए, one divide by one point one, तो फर्स्ट ईयर का पीवी फैक्टर मिल जाएगा zero point nine zero nine zero, zero point nine zero nine zero. और उसके बाद यहाँ पे सिंपली इक्वल टू प्रेस करना है जितने भी ईयर्स के लिए चाहिए, सिंपली इक्वल टू प्रेस करते जाइए, आपको ईयर बाय ईयर आंसर मिलता जाएगा। तो इक्वल टू प्रेस किया, आपके सामने आंसर आएगा zero point eight two six four, ठीक है। इसके बाद और एक बार इक्वल टू प्रेस करेंगे zero point seven five one three. इसके बाद और एक बार इक्वल टू प्रेस करेंगे zero point six eight three zero और बस इतने ही ईयर है तो हमारे पास में अब आगे कुछ बढ़ने की ज़रूरत नहीं। अब सिंपली मल्टीप्लाई करेंगे। स्टेप थ्री क्या कहता था, कैश फ्लो, आप इनफ्लो जो है लिख लीजिए, पीवी फैक्टर लिख लीजिए, इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो ten thousand into point nine zero nine zero, तो यहाँ पे आएगा नाइन ज़ीरो नाइन ज़ीरो। इसके बाद twenty thousand into point eight two six four, sixteen thousand five twenty eight, fifty thousand into, यहाँ पे रुक जाएंगे, यहाँ पे नहीं लिखेंगे, थोड़ी देर के लिए रुक जाइए। Fifty thousand into point seven five one three is equal to thirty seven thousand five sixty five और sixty thousand into point six eight three zero, तो फोर्टी थाउजेंड नाइन एटी, ये आंसर आ रहा है। अब जो यहाँ पे मेन, ये हमने जो क्वेश्चन करा ऊपर वैसा ही क्वेश्चन है, यहाँ पे सिंपली हमने उस तरीके से ही सोल्व कर दिया। लेकिन यहाँ पे एक्स्ट्रा पॉइंट था, उसकी क्या ट्रीटमेंट रहेगी, उसकी ट्रीटमेंट के लिए मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। देखिए उसकी ट्रीटमेंट, जब भी आपको क्वेश्चन में कहा जाए कि कोई एक्स्ट्रा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट लगेगा कुछ रिमेनिंग कुछ और ईयर्स में, ठीक है, जैसे कि इनिशियल तो आपके पास में दो लाख है, लेकिन एक्स्ट्रा खर्चा भी लगेगा, वो दूसरे किसी दूसरे किसी ईयर में होने वाला है। कौन से ईयर में, ईयर थ्री में कहता है दस हज़ार का खर्चा होने वाला है, तो ईयर थ्री में दस हज़ार का खर्चा एक्स्ट्रा होने वाला है, तो इसका क्या ट्रीटमेंट होगा, सिंपली कुछ भी नहीं करना है, ईयर थ्री में जाके दस हज़ार को माइनस कर देना है, ईयर थ्री में जाके दस हज़ार को माइनस कर देना है और कुछ भी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे जो पचास हज़ार दिख रहा है इनकम, ठीक है, तो पचास हज़ार तो यहाँ पे लिखेंगे ही लिखेंगे, फिफ्टी थाउजेंड तो लिखेंगे ही लिखेंगे, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड जो कि इनकम है। लेकिन इसमें क्या कर देंगे, इसमें ऐड कर देंगे क्या चीज़, टेन थाउजेंड। लेकिन ये टेन थाउजेंड ऐड करेंगे, इनकम नहीं है खर्चा है, तो खर्चे को तो माइनस में दिखाते हैं, तो प्लस माइनस टेन थाउजेंड, तो fifty thousand plus ten thousand है लेकिन माइनस है, तो ये क्या कितना आएगा, फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। तो फोर्टी थाउजेंड इंटू आप ये करेंगे, तो फोर्टी थाउजेंड इंटू आप ये करेंगे, यही सिंपली ट्रीटमेंट है और कुछ यहाँ पे ज़्यादा नहीं। तो forty thousand into zero point seven five, ठीक है, उस साल के यहाँ पे पी फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा three zero zero five two और आपके पास में ये चीज़ ख़त्म।
ठीक है, ये आपका एनपीवी। तो एक ही ट्रीटमेंट रही, ट्रीटमेंट को हम हाईलाइट कर देते हैं। ट्रीटमेंट क्या रही, सिंपली उस ईयर के जिस ईयर में खर्चा एक्स्ट्रा होने वाला है उस ईयर में जाके आपको सिंपली इनकम में से सबसे पहले उसे माइनस कर देना है, फिर जो अमाउंट आए उसे आपको पी फैक्टर से मल्टीप्लाई करके अमाउंट निकाल लेना है। ठीक है, बस ये आपके पास में ट्रीटमेंट है इसका। ठीक है, तो यहाँ पे इतना सा ट्रीटमेंट है और इसका टोटल निकाल लेंगे, टू लाख माइनस है, ऐड करेंगे नाइन ज़ीरो नाइन ज़ीरो, इसके बाद ऐड करेंगे sixteen thousand five hundred twenty eight, three hundred five two और फोर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड एटी। तो यहाँ पे आंसर आएगा आपके पास one lakh three thousand three hundred fifty, लेकिन ये आ रहा है माइनस में, तो यहाँ पे बहुत बड़ा लॉस हो रहा है। ये प्रोजेक्ट एक्सेप्टेबल नहीं है, नॉट एक्सेप्टेबल, नॉट एक्सेप्टेबल. ठीक है, एक्सेप्टेबल नहीं है ये प्रोजेक्ट क्योंकि इसमें भारी लॉस हो रहा है। ठीक है, तो इस तरीके का क्वेश्चन आपको यहाँ पे पूछा जा सकता है जो आप यहाँ पे देख पाते हैं। ठीक है, तो एक पॉइंट मैंने आपको समझाने के लिए ये सिंपली एग्जांपल लिया था। ठीक है, तो ये पॉइंट आपका जो है मेन था जो हमने हाईलाइट करके आपको बता दिया कि इसकी ट्रीटमेंट क्या रहती है। अब आ जाइए न्यू टॉपिक हमारा जो यहाँ पे स्टार्ट होता है, पीआई टेक्निक। ठीक है, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स टेक्निक, हेडिंग देंगे profitability index technique. Profitability index technique को हम यहाँ पे डिजायरेबिलिटी फैक्टर टेक्निक भी कहते हैं और प्रेजेंट वैल्यू इंडेक्स मेथड, ये प्रेजेंट वैल्यू मेथड नहीं है, प्रेजेंट वैल्यू इंडेक्स मेथड है, पीआई। ठीक है, तो हम यहाँ पे ये सारे नाम यहाँ पे लिख लेंगे, कोई भी नाम आपको क्वेश्चन में दे सकता है, आपको याद होना चाहिए, तो इसे लिख लीजिए। प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स का है, डिजायरेबल फैक्टर का है, या फिर प्रेजेंट वैल्यू इंडेक्स मेथड का है, जिसे हम शॉर्ट में पीआई मेथड भी कहते हैं। क्वेश्चन में कह सकता है पीआई मेथड से हमें क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाइए, तो पीआई मेथड मतलब कि ये वाली मेथड। ठीक है, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स मेथड आपके पास में। इसमें सिंपली एक फॉर्मूला, छोटी सी मेथड है, एक ही बार में ख़त्म हो जाएगा। एक फॉर्मूला सिंपली याद रखना है और वो भी छोटा सा फॉर्मूला है, इतना बड़ा फॉर्मूला नहीं है। एक फॉर्मूला याद रखना है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है और काम खत्म। ये कोई बड़ा यहाँ पे टेक्निक नहीं होता। कहता है प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स का एक फॉर्मूला होता है जो याद रखना होता है। कहता है कि sum of discounted cash inflow divide by initial cash outflow, ठीक है, या फिर टोटल डिस्काउंटेड कैश आउटफ्लो आपको यहाँ पे लेना होता है। अब यहाँ पे फॉर्मूला सबसे पहले लिखेंगे, इसके बाद एक्सप्लेन करेंगे फॉर्मूला।
तो कहता है P I method is equal to, यहाँ पे कहता है P I is equal to sum of discounted cash inflow, discounted cash inflow करना है, डिवाइड बाय आपको करना है, डिवाइड बाय आपको करना है यहाँ पे sum of discounted cash outflow, ठीक है, डिस्काउंटेड कैश आउटफ्लो ये फॉर्मूला होता है। सबसे पहले तो मैं यही क्लियर कर दूं कि डिस्काउंटेड वर्ड का मतलब और कुछ नहीं, डिस्काउंटेड मतलब मीन्स और कुछ नहीं है, प्रेजेंट वैल्यू है, ठीक है, प्रेजेंट वैल्यू। प्रेजेंट वैल्यू मतलब अभी अभी हमने जो करा कि आपको क्या करना होता है, कैश फ्लो जिसका भी आप निकालना चाहते हैं, इनफ्लो आउटफ्लो, ठीक है, वो कैश फ्लो का अमाउंट लेना है और इनटू कर देना है पीवी फैक्टर उस ईयर का पीवी फैक्टर, तो वो क्या निकल के आ जाएगा, पीवी फैक्टर आप करेंगे तो वो निकल के आ जाएगा डिस्काउंटेड या फिर आप कह सकते हैं प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है, डिस्काउंटेड अमाउंट निकल के आ जाएगा या फिर प्रेजेंट वैल्यू अमाउंट निकल के आ जाएगा। ये सबसे पहले मैंने क्लियर कर दिया कि कोई डिस्काउंटेड वर्ड कोई न्यू नहीं है, वही है प्रेजेंट वैल्यू। कैश फ्लो आपका जिस भी अमाउंट का आप निकालना चाहते हैं डिस्काउंटेड अमाउंट, उसे इंटू कर दीजिए उस ईयर के पीवी फैक्टर से, तो वो डिस्काउंटेड या फिर प्रेजेंट वैल्यू जो भी बोले वो आपके पास में आ जाएगा, ठीक है, मीन्स तो ये आपके पास में चीज़ होती है। अब इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन देखेंगे, सिंपल से चीज़ है, वही प्रेजेंट वैल्यू मेथड ही होता है, लेकिन यहाँ पे बस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी होती है, उस तरीके से आपको यहाँ पे निकालना होता है। इसके लिए आपके पास में इलस्ट्रेशन नंबर फाइव है। इसके बाद मुझे इस पर एक और इलस्ट्रेशन करवाना होगा। इलस्ट्रेशन नंबर सबसे पहले फाइव देखिए। फाइव इलस्ट्रेशन है, कहता है कि आपके पास में suppose we have three project, तीन तरीके के प्रोजेक्ट है यहाँ पे, और कहता है कि ये डिस्काउंटेड कैश फ्लो आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर रहा है, मतलब ये डिस्काउंटेड है, प्रेजेंट वैल्यू अमाउंट कन्वर्ट करके ही डायरेक्ट आपको दे रहा है। तो क्वेश्चन में कई बार हो सकता है कि कैश फ्लो दे और पीवी फैक्टर आपको खुद से निकालने के लिए कहा जाए, तो मल्टीप्लाई करके आपको करना पड़ेगा। लेकिन अगर क्वेश्चन में directly discounted cash flow given है, मतलब कि आपको कन्वर्ट करके ही दे रहा है, तो, तो फिर क्या ही दिक्कत है, डायरेक्टली हम फॉर्मूले में वैल्यू पुट करेंगे। कहता है ईयर आपके थ्री प्रोजेक्ट है, तीनों प्रोजेक्ट के लिए यहाँ पे दे रहा है। प्रोजेक्ट वन के लिए फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड है, टू के लिए सेवेंटी फाइव थाउजेंड है, और यहाँ पे आपके पास में वन करोड़ ट्वेंटी थाउजेंड है आपके पास में। ये कहता है कैश आउटफ्लो है, ठीक है, और उसी तरीके से कैश इनफ्लो भी आपको प्रोवाइड कर रहा है।
और कैश इनफ्लो भी डिस्काउंटेड ही है, मतलब कि प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करके ही प्रोवाइड कर रहा है, और वो चीज़ आपके पास में इतनी है। सिंपली वैल्यू पुट करेंगे, क्या है सर आउट आपके पास में जो जितना भी कैश इनफ्लो है डिवाइड बाय आउटफ्लो करेंगे, इनफ्लो डिवाइड बाय आउटफ्लो। तो प्रोजेक्ट वन के लिए कैलकुलेट करें तो प्रोजेक्ट वन का इनफ्लो कितना है, प्रोजेक्ट वन का इनफ्लो यहाँ पे सिक्स लाख फिफ्टी थाउजेंड और आउटफ्लो कितना है फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड आपके पास में आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद ईयर प्रोजेक्ट टू के लिए और प्रोजेक्ट थ्री के लिए कैलकुलेशन करेंगे। Simply inflow divide by outflow करना है। अब चीज़ मुझे यहाँ पे ये बतानी थी कि अगर यहाँ पे जो आपका पीआई है, पीआई जो है वो अगर वन और मोर देन वन आता है, ठीक है, पीआई जो है वो वन और मोर देन वन आता है, मोर देन वन, ठीक है, देन हम कहेंगे कि ये एक्सेप्टेड है, ठीक है, ये प्रोजेक्ट हम एक्सेप्ट कर लेंगे। लेकिन अगर आंसर जो है वो लेस देन वन आता है, लेस देन वन, ठीक है, अगर लेस देन वन आता है तो हम यहाँ पे कहेंगे, हम यहाँ पे कहेंगे नॉट एक्सेप्ट, हम इसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इसका सिंपल सा लॉजिक है, एग्जाम्पल हम समझे इसके लिए। तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल कि मैं कहूँ आपके पास में डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट है, ठीक है, प्रोजेक्ट है ए बी और सी, टोटल तीन प्रोजेक्ट है। कहता है इनफ्लो जो कि डिस्काउंटेड ही है, ठीक है, और आउटफ्लो दोनों डिस्काउंटेड ही, मैं अभी बात कर रहा हूँ, ये इनफ्लो और आउटफ्लो दोनों डिस्काउंटेड ही दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इनफ्लो आपको दस दस रुपये मिलेंगे, इनफ्लो आपको तीनों प्रोजेक्ट में दस रुपये मिलेंगे, लेकिन कहता है प्रोजेक्ट ए में जो आउटफ्लो है मतलब कि खर्चा कितना करना पड़ेगा, कहता है पाँच रुपये का खर्चा करना पड़ेगा, यहाँ पे छः रुपये का और यहाँ पे सात रुपये का खर्चा करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे समझिए कि यहाँ पे इनफ्लो तो सब में सेम है, खर्चा कितना कितना करना पड़ेगा वो कह रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली हम क्या करेंगे, एक जगह है तो यहाँ पे एक और यहाँ पे प्रोजेक्ट जोड़ देते हैं, डी भी है, चलिए उसमें भी दस रुपये का इनफ्लो है और कह दो यहाँ पे खर्चा बारह रुपये करना है, ठीक है। ये सब प्रैक्टिकली आप समझ जाएंगे कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं। बस यहाँ पे ये मेथड जो है प्रैक्टिकल नॉलेज बेस ही होती है। सीधी सी बात है, हमें सिंपली दिख रहा है। देखिए दस रुपये का यहाँ पे इनकम होगा, पाँच रुपये का खर्चा करना है, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि खर्चा जितना हो रहा है उससे ज़्यादा इनकम हो रही है। यहाँ पे छः रुपये का खर्चा करना है, दस रुपये की इनकम हो रही है, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। सात रुपये का खर्चा करना है, दस रुपये की इनकम है, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये सब में हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं क्योंकि इनकम ज़्यादा हो रही है। और ये सारी प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करके ही मैं दे रहा हूँ, तो यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू में ही हो तो एग्जैक्ट आप कंपैरिजन कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कहा था है प्रोजेक्ट डी में कहता है बारह रुपये का खर्चा करना है, दस रुपये की इनकम होगी, क्या यहाँ पे करना चाहिए? आंसर is no. तो प्रैक्टिकल नॉलेज के हिसाब से भी आप डिसाइड कर सकते हैं। अगर हम पीआई की बात करें तो पीआई भी वही कहेगा, लेकिन फार्मूला बेस। पीआई क्या कहता है कि आप जो है डिस्काउंटेड इनफ्लो लीजिए और सम ऑफ, ठीक है, total discounted inflow divide by हमें क्या करना है, डिस्काउंटेड आउटफ्लो, डिस्काउंटेड आउटफ्लो, ठीक है, डिस्काउंटेड आउटफ्लो आपको यहाँ पे लेना है, सम ऑफ लेना है, ये सारी चीज़ें, ठीक है, टोटल। अगर हम प्रोजेक्ट की बात करें, इसके हिसाब से करें तो प्रोजेक्ट हुए हम बात करें तो प्रोजेक्ट ए के लिए कैलकुलेट करें तो बताइए प्रोजेक्ट में डिस्काउंटेड इनफ्लो कितना है, दस, और डिस्काउंटेड आउटफ्लो पाँच, तो दस डिवाइड बाई पाँच करेंगे, दस डिवाइड बाई पाँच, तो यहाँ पे आंसर आएगा टू। उसी तरीके से बी में अगर कैलकुलेशन करें तो इनफ्लो है दस रुपये लेकिन आउटफ्लो छः रुपये है, तो दस डिवाइड बाई छः, टेन डिवाइड बाई सिक्स, छोटी छोटी अमाउंट रखिए ताकि आप समझ पाए ज़्यादा। टेन डिवाइड बाई सिक्स मतलब कि वन पॉइंट सिक्स सेवन इस तरीके से, ठीक है, सिक्स सिक्स बार है तो यहाँ पे सिक्स सेवन लिख दिया हमने। इसके बाद प्रोजेक्ट सी कहता है दस रुपये की इनकम रहेगी, सात रुपये का खर्चा करना पड़ेगा, तो दस रुपये की इनकम है डिवाइड बाई सात रुपये का खर्चा, टेन डिवाइड बाई सेवन, तो ये आपका आंसर आएगा one point four two eight six, ठीक है। और डी आपका जो प्रोजेक्ट है वो कहता है दस रुपये की इनकम होगी, बारह रुपये का खर्चा करना पड़ेगा, दस रुपये की इनकम है बारह रुपये का खर्चा, ठीक है। तो टेन डिवाइड बाई ट्वेल्व, तो ये आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट एट थ्री थ्री बार है, ठीक है, मतलब कि थ्री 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 ये आपके पास में। अब यहाँ पे क्या कहता है कि सर पी आई जो है आप वही सिलेक्ट करेंगे जो कि वन हो या फिर आंसर जो है वन या फिर उससे ज़्यादा आ रहा है वही एक्सेप्ट होगा। तो वो नॉलेज बेस हमने ऑलरेडी डिसाइड कर लिया। देखिए नॉलेज बेस कि ये सीधी सी बात है, खर्चा जितना कर रहे हो उससे ज़्यादा अगर इनकम होता है या फिर उतना ही इनकम हो जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं। पाँच रुपये का खर्चा करते पाँच रुपये की इनकम हो जाती है तब भी कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। दस रुपये का खर्चा हुआ दस रुपये की इनकम हो जाती है तो भी एक्सेप्टेड है, कोई दिक्कत नहीं, नुकसान तो नहीं हो रहा है ना, तो वो कर सकते। लेकिन ठीक है, हम उससे कम जो है इनकम होगी तो मानेंगे नहीं। तो इसलिए मैंने कहा कि वन भी आंसर आता है, दस रुपये का खर्चा करने से दस रुपये की इनकम होती है तो भी एक्सेप्टेड है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन एक से कम आंसर आएगा तो एक्सेप्टेड नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या ये एक से ज़्यादा आंसर है? आंसर is yes, तो एक्सेप्टेड, ठीक है। क्या ये एक से आंसर ज़्यादा है? आंसर is yes, तो ये एक्सेप्टेड है। ये एक से ज़्यादा है? यस, एक्सेप्टेड। और क्या ये एक से ज़्यादा है? नहीं, तो यहाँ पे नॉट एक्सेप्टेड, क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं आप देखेंगे खर्चा ज़्यादा हो रहा होगा। तो ये प्रैक्टिकल नॉलेज बेस ही आपके पास में पी आई मेथड है। बेसिकली डायरेक्टली आप निकाल सकते हैं, इसके लिए फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन क्वेश्चन में पूछा है कि पी आई मेथड से तो प्रॉपर फॉर्मूला में आपको कैलकुलेशन करनी पड़ती है, लेकिन फॉर्मूला में वैल्यू पुट करें उससे पहले ही आप यहाँ पे ये बता देंगे कि हमें इस पर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं, ठीक है। बड़े आराम से आप बता देंगे कि इस तरीके से यहाँ पे है कि खर्चा ज़्यादा हो रहा है तो आप इन्वेस्टमेंट करेंगे ही नहीं, तो वैसे भी फॉर्मूले से निकालेंगे आंसर तो भी वही आना है, ठीक है। तो ये चीज़ आपके पास में। अब मैं यहाँ पे एक और एग्जाम्पल लूँगा, ठीक है, जो आपको करवाना चाहिए यहाँ पे, जो आपको आईसीएम मॉड्यूल में ऐसा कोई एग्जाम्पल नहीं है, यहाँ पे हम एग्जाम्पल लेंगे, ठीक है। उससे पहले आपका ये ऊपर का एग्जाम्पल नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है। ये एग्जाम्पल नंबर वन पी आई पे और एग्जाम्पल नंबर टू पी आई पे, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल नंबर टू पे आइए। क्वेश्चन आप मेरे साथ लिखेंगे, क्वेश्चन। चलिए पीआई के लिए मैंने यहाँ पे एक क्वेश्चन डाला है कि आपके पास में एक प्रोजेक्ट है, ठीक है, प्रोजेक्ट है और आपके पास जो प्रोजेक्ट है उसकी इंफॉर्मेशन है, कहता है पाँच परसेंट के हिसाब से इसका रेट ऑफ रिटर्न है, मतलब कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल का रेट ऑफ रिटर्न, ये पीवी फैक्टर के लिए कैलकुलेशन दे रहा है रेट। इनफ्लो आपके पास में तीन साल में मिलेगा दस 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 हज़ार, ये बीस हज़ार है और ये थर्टी थाउजेंड है। आउटफ्लो आपको कहता है इनिशियल, इनिशियल मतलब कि स्टार्टिंग ईयर जीरो में, ईयर जीरो में आपको बीस हज़ार का खर्चा करना पड़ेगा, लेकिन ईयर टू में भी खर्चा करना पड़ेगा टेन थाउजेंड का। कहता है पीआई के हिसाब से कैलकुलेशन करिए, तो सिंपल है, पीआई का फॉर्मूला सबसे पहले पुट कर देंगे, सॉल्यूशन सॉल्यूशन क्या कहेगा यहाँ पे, सॉल्यूशन पीआई का यहाँ पे फॉर्मूला, पीआई सिर्फ नहीं लिखेंगे, पूरे का पूरा लिखेंगे, profitability index is equal to sum of discounted, discounted inflow, sum of discounted inflow divide by sum of discounted inflow divide by sum of discounted outflow, ठीक है, डिस्काउंटेड आउटफ्लो, जितना भी आउटफ्लो है उसको डिस्काउंट करके यहाँ पे लिखना है। तो देखिए सिंपली क्वेश्चन में यहाँ पे इनफ्लो दे रखा है डिफरेंट डिफरेंट ईयर के हिसाब से, उसका डिस्काउंटेड मतलब कि प्रेजेंट, प्रेजेंट वैल्यू निकाल के यहाँ पे सम लिखना है। तो कैलकुलेशन वर्किंग नोट में करनी पड़ेगी, तो वर्किंग नोट यहाँ पे प्रिपेयर कर देंगे, वर्किंग नोट, ठीक है, वर्किंग नोट। सबसे पहले हम निकाल लेते हैं सम ऑफ डिस्काउंटेड इनफ्लो, ठीक है। तो सम ऑफ डिस्काउंटेड इनफ्लो करेंगे तो ईयर लिखेंगे, उसके बाद कैश फ्लो लिखेंगे, पी फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, और यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू लिखेंगे। नेट प्रेजेंट वैल्यू नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे हम खर्चा रिकॉर्ड नहीं कर रहे, हम सिंपली इनफ्लो के लिए निकाल रहे हैं। खर्चे में से इनकम माइनस कर दिया जाए, इनकम में से खर्चा माइनस कर दिया जाए, उसे हम कहते हैं net present value method, right. लेकिन हम यहाँ पे खर्चा नहीं लिख रहे, खर्चे को अलग से यहाँ पे लिखेंगे, इनकम को अलग से निकालेंगे। तो ईयर वन है, ईयर टू है और ईयर थ्री है। इनकम आपकी है, कैश इनफ्लो आपके पास में दस, बीस और तीस, टेन थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड और थर्टी थाउजेंड, ठीक है। पीवी फैक्टर इसके लिए कहता है कि रेट जो है वो फाइव परसेंट है, तो पीवी फैक्टर फाइव परसेंट के हिसाब से निकालना है। ले लीजिए calculator, one divide by one plus five percent मतलब कि one point zero five is equal to, तो one divide by one point zero five is equal to answer आया zero point nine five टू फोर, वापस इक्वल टू प्रेस करेंगे, सेकेंड ईयर का मिल जाएगा zero point nine zero seven zero. वापस इक्वल टू प्रेस करेंगे, ईयर थ्री के लिए zero point eight six three eight. बस मल्टी मल्टीप्लाई करेंगे, डिस्काउंटेड या फिर प्रेजेंट वैल्यू आप वर्ड यूज़ कर सकते हैं, डिस्काउंटेड या फिर प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो आ जाएगा। तो ten thousand into point nine five two four is equal to nine five two four आएगा। Twenty thousand into zero point nine zero two four, sorry zero point nine zero seven zero, zero point nine zero seven zero, तो ये आंसर आएगा eighteen thousand one hundred forty. और यहाँ पे thirty thousand into zero point eight six three eight, तो ये आंसर आएगा twenty five thousand nine hundred fourteen. और इसका टोटल करेंगे तो आपके पास में आंसर आएगा fifty three thousand five hundred seventy eight. Again यहाँ पे खर्चा जो है कोई दूसरे ईयर में भी होने वाला है, तो आपकी दो ट्रीटमेंट है। देखिए यहाँ पे तो डिस्काउंटेड कैश फ्लो के इनफ्लो आपको आउटफ्लो करना है, ठीक है। तो या तो एक काम कर सकते हैं, आपको ये इस तरीके से भी कर सकते हैं, दूसरी मेथड मैंने ऊपर ऊपर बताया। देखिए पहला तो आप ये काम कर सकते हैं कि दस हज़ार दूसरे ईयर में खर्चा होने वाला है, तो मैं यहाँ पे दस हज़ार माइनस कर दूँ और दस हज़ार को ही यहाँ पे कन्वर्ट करके यहाँ पे अमाउंट निकालूँ, ठीक है। सम ऑफ डिस्काउंटेड आउटफ्लो, ये दूसरा तरीका है हमारे पास में। डिस्काउंटेड आउटफ्लो अगर निकालना है तो हम इस तरीके से भी निकाल सकते हैं। यहाँ पे ईयर ज़ीरो पे खर्चा हो रहा है इसलिए ईयर ज़ीरो, और दूसरा खर्चा कब हो रहा है ईयर टू पे, ईयर टू। कैश फ्लो लिखेंगे, पी फैक्टर लिखेंगे और प्रेजेंट वैल्यू या फिर डिस्काउंटेड अमाउंट भी वर्ड यूज़ कर सकते हैं, दोनों लिखेंगे। कैश फ्लो कितना है तो इनिशियल ट्वेंटी थाउजेंड है और ये याद रहे आउटफ्लो है, ठीक है, ट्वेंटी थाउजेंड। यहाँ पे पीवी फैक्टर कितना होगा, आउटफ्लो को वैसे तो माइनस में दिखाते हैं ये एनपीवी मेथड में, क्योंकि हम डायरेक्टली माइनस करके आंसर निकालते हैं। यहाँ पे तो बेसिकली हमें आउटफ्लो ही लिखना है तो माइनस दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली फॉर्मूले में पुट करेंगे, ठीक है। तो वो एनपीवी मेथड है जहाँ पे माइनस में आउटफ्लो दिखाना होता है, ये पीआई मेथड है। पीआई मेथड में दोनों को अलग ही लिखा जाता है, सेपरेट, तो यहाँ पे माइनस दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं होती, दोनों को हम सेपरेट दिखाते हैं। वहाँ पे नेट अमाउंट निकालना होता है इसलिए हम माइनस में लिखते हैं। यहाँ पे सेकेंड ईयर में दस हज़ार का खर्चा है, पीवी फैक्टर से इंटू कर देंगे, प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करेंगे। ईयर ज़ीरो में ऑलवेज पीवी फैक्टर वन होता है, तो ये तो ट्वेंटी थाउजेंड ही रहेगा।
ऑलवेज वन रहता है पीवी फैक्टर। ईयर टू में बात करें तो पीवी फैक्टर ईयर टू में कितना होता है, यहाँ पे निकाला था तो यहाँ पे लिख लेता हूँ ईयर टू में zero point nine zero seven zero, ठीक है। तो ten thousand two zero point nine zero seven zero, तो नाइन ज़ीरो सेवन ज़ीरो आंसर आएगा और ये आ जाएगा discounted outflow twenty thousand plus nine zero seven zero, twenty nine thousand zero seven zero. तो यहाँ पे सिंपली वैल्यू निकल चुकी है, हम वैल्यू पुट कर देंगे fifty three thousand five seventy eight divide by twenty nine thousand seventy, तो fifty three five seventy eight divide by twenty nine thousand seventy, तो आंसर आ जाएगा one point eight four three zero. तो यहाँ पे एक्सेप्टेड है, एक से ज़्यादा आंसर आ रहा है, एक या फिर एक से ज़्यादा आंसर आएगा एक्सेप्टेड, ठीक है। तो ये चीज़ आपके पास में आंसर। तो यहाँ पे पूरे का पूरा ये क्वेश्चन ख़त्म हो जाता है। बेसिकली देखिए यहाँ पे जो एक डाउट हो सकता है कि जैसे कि हमने ऐसे यहाँ पे प्रीवियस क्वेश्चन करा था जहाँ पे ये एनपीवी का क्वेश्चन था जहाँ पे इस तरीके का खर्चा दिया जाता है टेन थाउजेंड, तो हम क्या करते थे वहाँ पे डायरेक्टली यहाँ पे इनफ्लो में से आउटफ्लो माइनस कर देते थे, इस तरीके की ट्रीटमेंट थी। लेकिन यहाँ पे ये एनपीवी नहीं है, ये पीआई है। पीआई में हम आउटफ्लो को अलग रखते हैं, इनफ्लो को अलग रखते हैं, राइट। तो यहाँ पे जो टेन थाउजेंड अगर आप सोच रहे हैं यहाँ पे माइनस कर देंगे और फिर वापस इसका प्रेजेंट वैल्यू करेंगे, आंसर is no, क्योंकि फॉर्मेट यहाँ पे स्पेसिफिकली कहता है कि इनफ्लो अलग रहेगा और आउटफ्लो अलग रहेगा। तो यहाँ पे आप एडजस्ट नहीं करेंगे। एडजस्टमेंट कब होता है? जब एनपीवी मेथड होता है। ये पीआई मेथड है, पीआई में ऑलवेज ये दोनों अलग-अलग ही रहेंगे, इनफ्लो अलग रहेगा, आउटफ्लो भी अलग रहेगा। तो यहाँ पे इनफ्लो अलग है, आउटफ्लो अलग है, तो इस तरीके से यहाँ पे आंसर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे नेट प्रेजेंट वैल्यू का कॉन्सेप्ट जो है अप्लाई नहीं करेंगे कि ये टेन थाउजेंड यहीं से माइनस करके इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल के आंसर निकालें, नहीं। यहाँ पे सिंपली आपको इस तरीके से ही काम करना पड़ेगा। क्वेश्चन में भी यहाँ पे फॉर्मूले में भी अगर देखें तो वही लिखा है, इनिशियल कैश आउटले या फिर कहे टोटल डिस्काउंटेड कैश आउटफ्लो, ठीक है, total discounted cash outflow. Outflow को आप अलग से ही कैलकुलेट करेंगे और यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है, एडजस्ट नहीं करेंगे, एडजस्टमेंट एनपीवी में होता है। तो ये चीज़ आपकी थी पीआई मेथड। इसके बाद आईआरआर मेथड है, एमआईआरआर मेथड है, और उसके बाद यहाँ पे चीज़ें ख़त्म हो जाती है। पे बैक पीरियड है, एक छोटा सा पॉइंट है पे बैक, और बस वही पॉइंट है। इसके बाद तो मेन हमारा जो कॉन्सेप्ट स्टार्ट होगा वो स्टार्ट हो जाएगा। तो बेसिकली इतनी ही चीज़ें हैं। ये समरीज आपको प्रोवाइड करिए जिसमें हम एआरआर पढ़ चुके हैं, एनपीवी पढ़ चुके हैं, पीआई पढ़ चुके हैं, बस ये हमें करना है और पे बैक पीरियड करना है। ये दो पॉइंट हमें कवर करने हैं और आपके पास में ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद चैप्टर ख़त्म हो जाएगा, लेकिन इससे रिलेटेड मुझे काफ़ी सारे क्वेश्चन यहाँ पे स्पेशल केसेस आपको करवाने हैं जो उसके बाद स्टार्ट हो गए, ठीक है। तो ये सारे के सारी मेथड ख़त्म होगी उसके बाद अब दो ही मेथड हमारे पास में बाकी है, आईआरआर और एमआईआरआर मेथड, ठीक है। वो कंप्लीट होगा आपके पास में ये चीज़ ख़त्म, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में आईआरआर और एमआईआरआर ख़त्म कर देंगे तो यहाँ पे आपके टोटल केस ख़त्म हो जाएंगे। और इसके बाद आपके पास में यहाँ पे क्या होगा सर, आपके बाद में यहाँ पे मेन क्वेश्चन यहाँ पे स्पेशल केसेस स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है।